हलो फ्रेंड्स आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं अपने यूट्यूब चैनल साहोस अप सलूशन्स पर आपके लिए हम ऐसा वीडियो रख रहा है जो कि बहुत ही इंपॉंटेंट है जिसमें यह देखेंगे कि बूट स्ट्रैप क्या होता है किस तरीके से हम बूट स्टार्ट करूं तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो टूटोरियल को दोस्तों सबसे पहले तो हम यह बताएंगे कि बूट स्ट्रैप एक ओपन सोर्स रिपोजेट्री है राइट जो कि हमें एक पोपुलर फ्रेमवर्क देता है जिसमें CSS को यूज करके हम अगुलर जो है आपका फोर और उसे अपर बरजन का होना चाहिए उसके बाद बूट अस्ट्रेफ यह पफोर प्लस वना चाहिए पूट एन जिरो जीरो होना चाहिए जिसके हम अपने जेस और bootustrap.mean.js are not required. bootustrap भी हम उच करेंगे तो उसके एकल CSS की उच करेंगे. उससे ही हमारा एंगर के अंदर पूरा functionality इज हो जाएगा. हम अपने application को stylist बना सकते हैं. अब उसका practical करके हम इस video tutorial में देखेंगे भी. जिससे आपका concept बिल्कुल clear हो जाएगा. और आप भी अपना application अश्टाइलीस बना सकते हैं. तो दोस्तो इसके बाद हम बात करेंगे कौन-कौन सा browser support करता है हमारा bootustrap. दोस्तो जितने भी latest browser हैं, सारे latest browser support करता है bootustrap. जिसलिए बहुत अच्छी चीज है कि bootustrap हम यूज करते हैं, तो हमारे सारे browser पर हमरा application पुरूपर work करेगा और अस्टाइलिस दिखेगा. तो दोस्तो आगे हम यह देखेंगे कि हम किस तरीके से install कर सकते हैं, और कौन-कौन सा way है जिसे हम easily use कर सकते हैं. तो दोस्तो हम यह देखेंगे कि दो वे होता है एंगुलर अप्लिकेशन उज करने के लिए, एक तो यह वे है कि आप bootustrap के जो साइट है, official website, उस पर जाएए और bootustrap.min.css को डाउनलोड कीजिए, और अपने एंगुलर अप्लिकेशन में app folder के अंदर, दोस्तों हम नोटिस अप्लिकेशन है, उस फाइल के अंदर इसका path register कर देंगे, उसको मैं दिखाता हूँ आगे किस सरीके सम करते हैं, जैसे माली दोस्तों यहाँ पर bootustrap को आप यहाँ पर फाइल को copy कर देंगे, उसके बाद इस फाइल के अंदर, अगर आप उनलोड शेबिन उज कर रहे हैं, तो यहाँ पर आपको angular.json का फाइल मिलेगा, और यहाँ पर यहाँ पर जाएंगे इस फाइल के अंदर, style के अंदर, जो style आए रहे हैं, उसके अंदर bootustrap.min.js फाइल को use कर लेंगे, तो दोस्तों यह भी मैं बताऊंगा आगे, उसके बाद हम देखेंगे, दूसरा tip जो हो करता है, terminal open करेंगे, तो आपका command open होगा, उसमें लिखेंगे npm install bootstrap-save, तो यह command जैसे ही type करके terminal में इंटर हीट करेंगे, तो आपके application में, थोड़ा सा time लगता और आपके application में bootstrap install हो जाएगा, right, उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा, कि ng modules जो folder होता है, उसके अंदर boot bootstrap का जो path बनेगा, जो min.css का उस path को हम लाएंगे, और हम register कर लेंगे style के अंदर, right, तो उसके बाद हम अपने application में easily use कर सकते हैं, और इसका आप package or JSON file में भी जाकर देख सकते हैं, कि आपका application में install हो चुका रहेगा, right, तो दोस्तों चलते हैं, project के तरह और इसका practical करके द bootstrap का CSS easily apply कर सकते हैं, right, तो दोस्तों चले चलते हैं project के तरफ, तो दोस्तों यह है project जहां पर example करेंगे, practical करेंगे, कि bootstrap कैसे install करते हैं, और कैसे use करते हैं, दोस्तों या तो आप bootstrap का official website से जाकर bootstrap.min.css file को download करके, इस app folder के अंदर copy कर सकते हैं, और उसका path जो है, आप style मिलेगा आपको, उस style के अंदर यहाँ पर रख सकते हैं, path, right, तो इस तरीके से भी उज़ कर सकते हैं, हम आपको सिखाएंगे install करके कैसे use करते हैं, right, तो उसकी लिए command होता है, दोस्तों कि यहाँ पर आप लिखेंगे npm, और यह जो terminal है, दोस्तों आपको idea होगा, एक terminal कह यहाँ साता है, view के अंदर जाएंगे, और यहाँ पर integrated टर्मिल को open कर लेंगे, तो यह open हो जाएगा terminal, और यहाँ पर लिखेंगे, npm install, install, bootstrap, dash, save, और inter hit करेंगे, थोड़ा सा time लगता है दोस्तों, उसके बाद इस application के अंदर bootstrap install हो जाएगा, उसके बाद मैं आपको दि कर सकते हैं, कौन सा बर्जन install हुआ है, और इसका folder कहाँ पर बनता है, उसके बाद हम देखेंगे, application के अंदर कि किस तरीके से use करते हैं, इसको, राइट रहा सा wait करेंगे, install हो रहा है भी, तो दोस्तों यह install हो चुका है, आप यहाँ पर देख सकते हैं, कि bootstrap 4.1.3 install हो चु करते हैं, कि आपका जो bootstrap 4.1.3 है, तो फिर उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि इसका folder कहाँ पर बनता है, जिसका हम path देंगे, यहाँ पर node modules के अंदर जाएंगे, दोस्तों यह notice करिए, एक किस-किस folder में जाने, इसी का path हमें देना होगा, angular.json file में, तो node modules के अंदर और इसके अंदर css, css के अंदर देखी, इतने सारे css add हो चुके है, bootstrap, grid, grid.css, सारे css जो bootstrap के यहाँ पर आ गया है, हमें use करना है bootstrap.min.css file को, right, इसका हम path कहाँ पर देंगे, जैसा कि मैंने बताया, angular.json file के अंदर, right, इसको बंद करेंगे, और angular.json file के अंदर जा और आप के system में angular 7 install हो नहीं है, पुराने आप version पर काम कर रहे हैं, तो आप यहाँ पर angular.cli.json file मिलेगा, उसमें आप add करेंगे, और यहाँ पर styles के अंदर add करेंगे, इस अहरे के अंदर, यहाँ पर comma लगाएंगे, और यहाँ पर नीचे add करेंगे, हम double keyto's के अंदर, right, double dot लगाएंगे, कि दो फोल्डर बाहर निकलना हो गए, यहाँ पर, right, तो उसके बाद इसे हम क्या लिखेंगे, node, modules, right, फिर slash, backslash, उसके बाद किसमें जाना था, bootstrap, इसके बाद dist, इसके बाद हम css, उसके बाद bootstrap.mean.css, right, हमने path दे दिया proper, right, अब हम अपने application में bootstrap के css, जो bootstrap.mean.css है, इसको हम easily use कर सकते हैं, किसी भी component पर, right, इसके बाद दोस्तों हम क्या करेंगे, कि जाएंगे html page पर हम use करने के लिए, यह किस तरीके से इसको use करते हैं, right, अब हम जाएंगे html page पर, और यहाँ पर simple सबसे पहले क्या करने हैं, दोस्तों एक button लेते हैं, right, button हमने लिया, और इस button में हमने लिख लिया, check bootstrap, बस ह देखने के लिए, कि किस तरीके से effect होता है, right, तो दोस्तों क्या होगा कि सबसे पहले, इसको हम run कराकर देखते हैं, कि simple way में without bootstrap का ऐसा देखता है button, उसके बाद इस पर apply करके देखेंगे, तब आपको समझ में आएगा, क्या effect आ रहा है, यहाँ आप हम लिखेंगे ng serve, right, इंटर हिट किया, तो टाइम लगता है application को activate करेगा, उसके बाद हम देखेंगे इसका effect, तो दोस्तों यह compile हो चुका है, हम ब्राउजर में देखेंगे, ब्राउजर में जाएंगे यहाँ पर, और यहाँ पर देखेंगे कि button आ चुका है, right, अभी इस पर हमने कोई bootstrap का class य second class, right, और यहाँ पर लिखेंगे हम, btn, right, दोस्तों इतना ही से, अगर मैं इतना ही चेक करूँ ब्राउजर में, इसको save कर दिया मैं, और इतना ही चेक करूँ, तो आपको दीखेंगा, इस नहीं से थरा सा effect आएगा button में, right, देखिए, यहाँ पर button का style चेंज हो चुका है, अब इसमें और हम चेंज करेंगे, यहाँ पर लिखेंगे, btn, dash, primary, right, primary, उसके बाद हम ब्राउजर में देखेंगे फिर, देखिए, तोड़ा साई, फिर effect चेंज होगा इसमें, देखिए, color आगया इस पर, means की boot trap का CSS, इस पर apply हो रहा है, इसको बड़ा करना होते, यहाँ पर लिखेंगे, हम btn, btn, lg for large होता है, इसको save करके देखेंगे, तो button बड़ा हो जाएगा, right, देखिए, button बड़ा हो गया, right, तो दोस्तों, इस तरीके से हम boot strap के CSS को use करके, हम easily अपने application का stylus और model बना सकते हैं, आप देख सकते हैं, कि यहाँ पर हमने कोई bjquery का file या क कुछ भी यूज नहीं कर रहे हैं, बस boot strap का mean.css file हम यूज कर रहे हैं, यहाँ पर जो हमने अंदर हमने इसका reference दिया, दोस्तों, एक चीज़ और बता दूँ का अगर आपका यह path, इमें error आये, तो आप dot को हटा कर या dot बढ़ा कर देख सकते हैं, कि कि फोल्डर में आपका टेक्स्ट का जो यह टेक्स्ट दिख रहा है, यह इसका भी हम color change कर सकते हैं, class apply करके, यहाँ पर हमने लिख लिया, हमालों दोस्तों, class, इसके बाद इसमें हमने लिख लिया, text, danger, right, इसका text danger कर देगा, means कि rate कर देगा, इसको save करते हैं, ब्राउजर में देखते हैं, अप्लाई हो गया, right, तो दोस्तों, इस तरीके से हम bootstrap को install करते हैं, अपने application के अंदर यूज़ कर सकते हैं, दोस्तों, बस हमने छोटा से example देखा है, किस तरीके से apply करते हैं, उसी तरीके से अब bootstrap के जितने वे CSS हैं, class के through, आप अपने किसी भी control पर apply करके, अपने application को install दोस्तों, आपको समझ में आ गया होगा, फिर भी आपके मैंड में कोई confusion हो दोस्तों, तो हमारे comment box में जरूर शेर किजिए, इस वीडियो को ज़्यादा लाइक करें, सब्सक्राइब करें चैनल को, और लोगो में share करें, ताकि सब को देखने को मिले, जिसे कि हमारा मनुप